हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज का वीडियो छोटा सा होगा लेकिन बहुत ही ज़्यादा इसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। आपके सिलेबस में यूनिट नंबर 16 के अंदर romantic age, रेस्टोरेशन एज के बारे में पूछा जा रहा है और उसमें आपने देखा होगा ब्रैकेट में लिखा हुआ है लास्ट में कि important authors and their works. इसमें आपको इंपॉर्टेंट ऑथर्स पूछे जाएंगे और उनके वर्क्स के बारे में पूछा जाएगा। ठीक है, एक सेकेंड। हाँ, तो हम बात कर रहे हैं romantic age में जो विलियम वर्ड्सवर्थ हैं, ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि आपके सिलेबस में टिंटन एबे है, है ना, जो कि विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी है, तो इसलिए भी पढ़ना ज़रूरी है। इसके अलावा romantic age में भी ये आते हैं। तो चलिए इनके बारे में कुछ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन मैं आपको फटाफट दे देता हूँ। सबसे पहले इनका जन्म याद रखिएगा 7 अप्रैल 1770 और इनकी मृत्यु हुई थी 23 अप्रैल 1850। ठीक है, ये पोइट लॉरेट भी रहे थे इंग्लैंड में और ये समय था 6 अप्रैल 1843 टू 23 अप्रैल 1850। यहाँ पे देखो अप्रैल ही अप्रैल आ रहा है, है ना। आपको याद हो तो ये 1795 में एस टी कॉलरिज से मिले थे, एस टी कॉलरिज और एस टी कॉलरिज और इन्होंने मिलकर एक लिरिकल बैलेड लिखा था जो कि लिखा था 1798। ये तारीख मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको याद रहे कि जब ये एस टी कॉलरिज से मिले थे उनके उसके 3 साल बाद इन्होंने लिरिकल बैलेड जो है वो लिखा था। ठीक है, चलो आगे बढ़ा दें, एक सेकेंड, हाँ आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद में ये पोइट लॉरेट रहे थे 6 अप्रैल से लेके मतलब 1843 से लेके 1850, मतलब कि 7 साल। ठीक है, अब इनसे पहले आ, कौन थे पोइट लॉरेट, तो वो थे रॉबर्ट साउथी। और अगर पूछा जाए इनके बाद कौन थे तो अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन। ठीक है, और ये कब से कब तक रहे, 6 अप्रैल 1843 टू 23 अप्रैल 1850। ठीक है, चलिए आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद देखिए वर्ड्सवर्थ जो थे वो पैंथिस्ट थे। पैंथिस्ट का मतलब आप जानते हैं, जैसे आपने सुना होगा who believes in God theist, who does not believe in God atheist, who believes in luck fatalist. इसी टाइप से जो विलियम वर्ड्सवर्थ थे ये पैंथिस्ट थे, मतलब कि ब्रह्म, ये एक तरह से ब्रह्मवाद में विश्वास करते थे। ठीक है, जैसे आपने देखा होगा नेचर से रिलेटेड पोएम लिखते थे, है ना। इसके बाद विलियम सिस्टर, जिनका नाम आपने सुना होगा डोरोथी, ठीक है, to whom he was close all his life, पूरे जीवन भर इनकी जो सिस्टर थी डोरोथी उनसे बहुत क्लोज थे। जैसे कि आपने कई सारी पोएम पढ़ी होगी सॉलिटरी रीपर, है ना, तो उसमें भी ये उनके साथ में थी। इसके अलावा आपने जैसे टिंटन एबे पढ़ी थी, तो मैंने आपको बताया था कि टिंटन एबे को किसको एड्रेस किया गया था, तो वो इन्होंने इनकी सिस्टर को एड्रेस किया था। और लास्ट की लाइन में अगर आपने देखा हो तो वो टिंटन एबे में इनकी सिस्टर को बता रहे थे कि किस तरीके से जब तुम जीवन में आगे बढ़ोगी तो कई सारी प्रॉब्लम्स आएगी, कई तरह से लोग मिलेंगे, नेगेटिव कमेंट भी करेंगे, लेकिन तुम बढ़ते रहना क्योंकि ये चलता रहता है, है ना, क्योंकि हमारा ध्यान होना चाहिए नेचर के ऊपर कि नेचर ने हमको कितना ज़्यादा दिया है और हम इन छोटी-छोटी बातों में पड़ जाते हैं। तो इन्होंने किसको एड्रेस किया था? इनकी सिस्टर को। इसके बाद में वर्ड्सवर्थ मेड हिज डेब्यू, इन्होंने इनका डेब्यू कब किया था? एट, 1787 में, जब इन्होंने एक सोनेट लिखा था, है ना, इन द यूरोपियन मैगजीन। इसके बाद में, अ, ये 1795 में किससे मिले थे? सैमुअल टेलर कॉलरिज से मिले थे, एस टी कॉलरिज से मिले थे। कहाँ पे मिले थे? सॉमरसेट में मिले थे, ठीक है। इसके बाद Wordsworth known as the high priest of the nature, इन्होंने, इनको क्या कहा जाता है? High priest of nature, nature के पुजारी इनको कहा जाता है, ठीक है। और ये इन्होंने खुद को भी कहा है। इसके बाद इन्होंने five twenty three, 523 सोनेट इन्होंने लिखे हैं, ठीक है। इन्होंने पॉलिटिकल सोनेट भी लिखे हैं। इसके अलावा इन्होंने एक लव सोनेट जो लिखा था वो केवल एक लिखा था, इसलिए एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसका नाम याद रखना, why are you silent, is your love a plant. तो ये याद रखिएगा, एक ही सोनेट लिखा था, कौन सा? लव सोनेट। बाकी तो इन्होंने कितने सोनेट लिखे थे? 523। बोलो, इतना याद रखोगे। और 1795 में एस टी कॉलरिज से मिले थे और उसके बाद में इन्होंने 1798 में लिरिकल बैलेड लिखा था। लिरिकल बैलेड में अगर आपको याद हो तो टोटल 23 पोएम थी। 23 पोएम में जो फो-, 19 पोएम थी वो विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी थी और जो 4 पोएम थी वो आपके, अ, एस टी कॉलरिज ने लिखी थी। इसमें एक और क्वेश्चन आता है कि सबसे फर्स्ट पोएम जो थी वो किसकी थी? तो वो एस टी कॉलरिज की थी, ठीक है, the rime of the ancient mariner. और इसके, अ, बाद जो लास्ट पोएम थी वो कौन सी थी? वो विलियम वर्ड्सवर्थ की थी, जिसका नाम क्या था? टिंटन एबे। बोलो, समझ गए। एक और बात, जो 1798 में जो लिरिकल बैलेड पब्लिश हुआ था उसमें किसी का भी नाम नहीं था, ना तो इनका नाम था और ना ही विलियम वर्ड, मतलब ना तो विलियम वर्ड्सवर्थ का नाम था ना एस टी कॉलरिज का। लेकिन जो 1800 में, है ना, जो सेकेंड एडिशन आया था उसमें किसका नाम था? केवल विलियम वर्ड्सवर्थ का। बोलो, मैं थोड़ा सा हट जाता हूँ, आप लिख लो इसको, स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाएँ। अच्छा, लिरिकल बैलेड का जो लास्ट, अ, एडिशन आया था ये 1805 में आया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाते हैं। देखिए वीडियो छोटा होगा लेकिन इन्फॉर्मेटिव होगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस इनकी एग्जाम में पूछी जा सकती है। लेट नेचर बी योर फ्रेंड, तो ये कहाँ से ली गई है? द टेबल टर्न, ये आपने प्री के अंदर पढ़ा था। Getting and spending will lay waste our powers, तो ये कहाँ से ली गई है? The world is too much with us, ये भी आपने प्री में पढ़ा था। Thus nature spoke the work was done, ये लूसी पोएम से लिया गया है, ठीक है।
She gave me eyes, she gave me ears, ये कहाँ से लिया गया है? द स्पेरोज नेस्ट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है, पहले अलग-अलग एग्जाम में, मतलब है ना, जैसे यूपी की एग्जाम होती है या नेट एग्जाम होता है तो उसमें पूछी गई है, तो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में किसने क्या कहा इनके बारे में, तो थोड़ा सा वो भी पढ़ लेते हैं जो जो इंपॉर्टेंट है। जॉन केबल, जॉन केबल ने इनकी प्रशंसा की थी और क्या कहा था कि Wordsworth as the poet of humanity. इसके बाद एलिजाबेथ फे ने कहा था कि a sort of poet King Arthur, ठीक है। थॉमस डी, अ, क्विंसी ने कहा था as high priest of nature. Shelley, PB Shelley ने क्या कहा था कि अ मैन बट, अ, यहां से देखना कि William Wordsworth was hardly a man but a wandering spirit, क्योंकि वो घूमते फिरते थे वो, है ना, इधर गए कहीं गए, वहाँ टिंटन, अ, एबे पे गए तो वहाँ उसके बारे में लिख दिया, इधर कहीं घूमने गए तो वो सोलिटरी रीपर बना दी, है ना। तो ये क्या कर, ये इन्होंने क्या कहा था पीबी शेले ने कि ये एक तरह से क्या है, वेंडरिंग स्पिरिट, स्पिरिट का मतलब आत्मा होता है। इमर्सन ने क्या कहा था कि Wordsworth ode intimation of immortality is the high water mark of poetry in the nineteenth century, ये इनकी एक पोएम थी। मैथ्यू अर्नोल्ड ने क्या कहा था कि Wordsworth had no marked style of his own, मतलब इन्होंने इनको क्रिटिसाइज किया था। टी एस इलियट ने भी इनको क्रिटिसाइज किया था और क्या कहा था कि not practising his own theory in his own poems. तो ये याद रखिएगा कि मैथ्यू अर्नोल्ड ने भी इनको क्रिटिसाइज किया था, टी एस इलियट ने भी इनको क्रिटिसाइज किया था। बोलो, तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो कमेंट में बताइएगा ज़रूर, ताकि इस प्रकार के छोटे-छोटे वीडियो मैं आपके लिए और लेके आऊँ जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव हो, ठीक है। चलिए, और ये पीडीएफ आपको, अ, वैसे Telegram Channel है अपना, आप लोग जो जुड़े नहीं हैं वो नीचे लिंक दी है उससे जुड़ जाइएगा, और कोर्स के अंदर भी आपको ये मिल जाएगी। इसके अलावा, अलावा मैंने आपके कोर्स में 800 से 1000 इंपॉर्टेंट फैक्ट्स डाले हैं जो कि आपके यूनिट नंबर 16 के हैं, है ना, जिसमें romantic age, modern age, Elizabethan age सभी के क्वेश्चन हैं। और क्वेश्चन कैसे हैं, डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव नहीं दिए मैंने, डायरेक्ट वन लाइन, है ना, जैसे इस तरीके से, इस तरीके से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो वो आप जरूर पढ़ लीजिएगा। मैंने अभी से इसलिए डाल दिया ताकि आपके पास अभी 3 महीने हैं, मतलब 2.5 महीने तो है ही सही, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज हो, क्योंकि आपको पता है ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, है ना, इसमें कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि सिलेबस आपका बहुत ज़्यादा वास्ट है। ओके, चलिए, और जो लोग अभी हमारे कोर्स से नहीं जुड़े हैं उनको बता दूं, अच्छा इसमें और बचा है अभी, और देख लेते हैं। देखिए पीबी शेले ने, अ, वर्ड्सवर्थ को कहा था अ मॉरल इनक, ठीक है, ये एक दो और बच गए अभी। मैथ्यू अर्नोल्ड ने कहा था one of the chief glories of English poetry, और जॉन कीट्स ने कहा था इगोइस्टिक सबलाइम, ठीक है। जो हमारे कोर्स से नहीं जुड़े हैं अब एक सेकेंड, तो उनको बता दूं कि layer 3 Education ऐप डाउनलोड करें, 2499 में आपको मेंस का पूरा कोर्स मिल जाएगा। इसमें आपके 100 नंबर कवर होंगे, ठीक है। ये आपको मिलेगा कहाँ पर? layer 3 Education के ऐप पर, layer 3 Education, ठीक है। इसके ऐप पर आप जाइएगा, स्टोर ऑप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर कोई परेशानी आती है आपको तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, double nine double seven six five one two eight two, ठीक है। चलिए आपको मैं कुछ और इन्फॉर्मेशन इसमें बता देता हूँ। दो चार और बज गई। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये ठीक लगा कि नहीं लगा, ताकि मैं इस टाइप के और वीडियोज़ आपके लिए लेके आता रहूँगा। According to J Long, Wordsworth is absolutely without humour. ये किसने कहा था? जे लॉन्ग ने कहा था। टेनिसन ने क्या कहा था कि Wordsworth that he uttered nothing base. इसके बाद रॉबर्ट ब्राउनिंग ने कहा था कि Wordsworth that for a handful of silver he left us, ठीक है। एंड विलियम हेजलिट ने कहा था कि Wordsworth was not a truly great poet and the spoiled child of disappointment. Okay, चलिए, thank you everyone, thank you so much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you so much.